सो गाइस, तो आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ तिलचट्टा क्या होता है और क्या नहीं होता है। दोस्तों अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों आज हमको जाना है cockroach या तिलचट्टा क्या होता है। दोस्तों तिलचट्टा को बात करें तो वैज्ञानिक नाम होता है ब्लाटोडिया। जी हाँ दोस्तों, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? ब्लाटोडिया। और ये जो है ना गर्म स्थान एवं ठंडे स्थान एवं मतलब हर जगह लगभग ये रहते ही रहते हैं। कौन? तिलचट्टा। जी हाँ दोस्तों, और तिलचट्टा की आवाज़ ऐसी होती है, सुन लिए। चलिए तो आगे चलते हैं। आपने तिलचट्टा की आवाज़ सुन लिए, तो तिलचट्टा की आवाज़ सुनने के बाद आता है ये जो है ना गर्म स्थान ठंडे स्थान मतलब हर जगह ये रहते ही रहते हैं लगभग, ठीक है। और ये जो है ना हल्के लाल एवं भूरे रंग के होते हैं। ये क्या होते हैं? हल्के लाल एवं जो है ना भूरे रंग के होते हैं। और तिलचट्टा में छोटे छोटे छिद्र होते हैं। जी हाँ दोस्तों, तिलचट्टा में छोटे छोटे छिद्र होते हैं। इन्हीं छिद्रों को बोलते हैं हम श्वास रंध्र। श्वास रंध्र कहने का मतलब सांस लेने का रंध्र यानी छिद्र, समझें। तो तिल तिलचट्टा में क्या होता है? छोटे छोटे छिद्र होता है जिसको हम क्या बोलते हैं? श्वास रंध्र बोलते हैं, ठीक है। और इनके शरीर में गैसों का विनिमय के लिए वायु नलिकाओं का जाल बिछा होता है, यानी कि इनके शरीर में गैसों के आदान प्रदान के लिए वायु नलिकाओं का जाल बिछा होता है। इनके शरीर में एक जाल बिछा होता है वायु का, जो मतलब इधर उधर गैसों का आदान प्रदान होता है। और इन्हीं जाल को बोलते हैं श्वास नाल या वातक, समझे। इन्हीं जाल को क्या बोलते हैं? श्वास नाल या वातक। जी हाँ दोस्तों, सर्वाहारी जो है ना, जो तिलचट्टा है एक सर्वाहारी प्राणी है। तो सर्वाहारी कहने का मतलब है जो मांस भी खाता हो और पेड़ पौधे से भी प्राप्त भोजन को खाता हो, ठीक है। तो तिलचट्टा क्या है? एक सर्वाहारी प्राणी है। और इसका जो शरीर है ना तीन भागों में विभाजित रहता है। इनका जो शरीर है तीन भागों में विभाजित रहता है। एक तो सिर होता है, एक तो वक्ष, वक्ष का मतलब होता है आपको छाती, और एक होता है उदर, जिसको बात करें तो पेट होता है, ठीक है। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।